एक बार एक कार्यक्रम में पाकिस्तानी क्रिकेट खिलाड़ी शोएब अख्तर और भारत के हरभजन सिंह एक साथ थे। हरभजन इंसानियत और भाईचारे की पीपुड़ी बजा रहा था कि दोनों देश एक हैं इत्यादि। इतने में शोएब अख्तर कहने लगा कि मैं तो टू नेशन थियोरी में मानता हूं, हिंदू मुस्लिम एक साथ नहीं रह सकते थे। बेचारे हरभजन सिंह को समझ ही ना आया कि क्या बोलूं, इधर उधर देखने लगा। दस मिनट बाद वही शोएब अख्तर गणिका क्रंदन करने लगा कि पाकिस्तानी खिलाड़ी आईपीएल खेलते तो करोड़ों कमाते, हमको भी आईपीएल में बुलाओ। यही गणिका क्रंदन हिंदुस्तानी मुसलमान मतदाता कर रहे हैं, जिन्होंने भाजपा को वोट नहीं दिया, अब कह रहे कि हमको मंत्री नहीं बनाते। कौन मंत्री बनेगा ये सिर्फ प्रधानमंत्री तय कर सकता है। ये बात उसी संविधान में लिखी है जिसको लेकर राहुल गांधी घूमता रहा। कोई मंत्री अच्छा काम न करे तो उसका विरोध करना, हटाने की मांग करने विपक्ष और जनता का अधिकार है। पर किसी पंथ या जाति से किसी को मंत्री नहीं बनाया, ये आरोप ही गणिका क्रंदन है। विपक्ष के नेता की हैसियत एक मंत्री के बराबर ही होती है। मुसलमानों ने खुलकर राहुल गांधी का समर्थन किया। अब उनके सामने ही झोली फैलाएं कि मुस्लिम को विपक्ष का नेता ही बना दो। पिछले विपक्षी नेता अधीर रंजन चौधरी थे, उनको हराने वाले यूसुफ पठान को भी बना सकते हैं। वाराणसी में कांग्रेसी उम्मीदवार अजय राय अपने समाज के लोगों के पास गए और कहा कि मोदी तो जीत ही जाएंगे, पर आप लोग मुझे वोट दो तो समाज का सम्मान बच जाएगा। ऐसा ही हुआ।